हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pharma MCQ में। देखिए आज की इस वीडियो में कुछ एमसीक्यूज़ हैं, इनको हम डिस्कस करेंगे। और देखिए आप लोगों का जो Punjab में जो mohalla clinic की जो वैकेंसी आई है, इसका जो एग्ज़ाम है अभी ट्वेंटी फोर्थ को होना है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जुलाई जो अपकमिंग जो आपके ट्वेंटी फोर आने वाली है, इसी को ही एग्ज़ाम है। तो इसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है अगर आप लोगों ने नहीं भरे हैं अभी तक तो ट्वेंटी लास्ट डेट है, तो आपके पास अभी टाइम है। अगर आप लोगों को नहीं पता है इसके बारे में, Punjab में mohalla clinic की वैकेंसी के बारे में, तो इसका फॉर्म फिलअप कर देना। अभी लास्ट डेट है ट्वेंटी जुलाई से पहले पहले आप ये फिल कर सकते हैं। और ट्वेंटी फोर को इसका एग्ज़ाम होना है, बहुत ही मतलब फास्ट ये प्रोसेस है। तो देखिए ट्वेंटी फोर को इसका एग्ज़ाम है, तो इसके लिए जो है आपके बहुत से कमेंट्स आ रहे थे कि मैम इसके लिए एमसीक्यूज़ लेके आइए। देखिए बहुत से एमसीक्यूज़ हमने चैनल पे डिस्कस किए हुए हैं। और एक देखिए रैपिड रिवीजन के नाम से प्लेलिस्ट है, उसका लिंक मैं आपको देखिए आई बटन में दे दूंगी। और वो वो जो प्लेलिस्ट है अगर आप उसके उसके एमसीक्यूज़ को रिवाइज कर लेते हैं तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको वहीं से देखने के देखने को मिलेंगे। ओके, तो वो प्लेलिस्ट आप ज़रूर से चेक कीजिएगा। ओके, और आ, हम अपने इसमें MCQ स्टार्ट करते हैं। देखिए और ये एमसीक्यूज़ जो हैं सभी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। किसी भी फार्मा एग्जाम्स के आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, देखिए क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है which alkaloid give positive muricide test. ठीक है, तो म्यूरिक्साइड टेस्ट जो होता है इनमें से कौन से अल्कलॉइड्स है जो क्या देंगे पॉजिटिव म्यूरिक्साइड टेस्ट। देखिए ट्रोपेन अल्कलॉइड्स मिला ऑप्शन में आपको, पायरिडीन अल्कलॉइड्स दिया हुआ है, इमिडाजोल अल्कलॉइड्स या प्यूरिन अल्कलॉइड्स। अभी आंसर सोचिए क्या होगा इसका। तो म्यूरिक्साइड टेस्ट जो होता है आप किसके लिए पढ़ते हैं, प्यूरिन अल्कलॉइड्स के लिए, है ना। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्यूरिन अल्कलॉइड्स के लिए आपका होता है positive muricide test. Okay, next देखिए आपका है mitochondria is called the, option है backyard of cell, store house of cells, power house है, cooking house of cell. Mitochondria को क्या बोलते हैं, power house of cell. Okay, option C आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है Kupffer cells are present in liver, brain, bone या लंग्स। देखिए मोस्टली ये क्वेश्चन जो है बहुत बार रिपीट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यूफर सेल्स जो होती हैं ये कहाँ प्रेजेंट होती हैं। ओके, तो क्यूफर सेल्स जो होती हैं लीवर के अंदर प्रेजेंट होती है, एक टाइप की मैक्रोफेजेस होती हैं ये। ओके, और ये कहाँ होती है, लीवर के अंदर होती हैं। नेक्स्ट है which of the following drug is not a glycoside. इनमें से कौन सी ड्रग है जो ग्लाइकोसाइड्स में नहीं आती। देखिए कैस्केरा, कैस्केरा किस में आता है आपको पता है, एंथ्राक्विनो ग्लाइकोसाइड्स में पढ़ते हैं आप, सेना, अलो, रुबाब, कैस्केरा, तो ये तो आती है ग्लाइकोसाइड्स में। कोका, बाकी जिनसिंग एलो, एलो भी आपके एंथ्राक्विनोग्लाइकोसाइड्स में आता है। जिनसिंग जो है आपका सैपोनिन ग्लाइकोसाइड्स में आता है, है ना। सैपोनिन ग्लाइकोसाइड्स में आपका डायोस्कोरिया, सफेद मुशाली, लिकोरिस, तावरी, ब्राह्मण, जिनसिंग, मोमोडिका, सनेगा, कोयलिया, गोखरू, है ना। तो आपका जिनसिंग आ जाएगा सैपोनिन ग्लाइकोसाइड्स में। बचा आपका कोका जो आपका किसमें आता है, एल्कलॉइड्स में आता है। ओके, ट्रोपेन एल्कलॉइड्स में आपका कोका आता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपसे यही पूछा है कि कौन सा है जो ग्लाइकोसाइड नहीं है, तो आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, कोका को छोड़ के बाकी तीनों की तीनों ड्रग क्या ग्लाइकोसाइड वाली ड्रग है। ओके, नेक्स्ट है all the accounts are balanced in ledger journal both one and two and none. देखिए सारे सारे अकाउंट्स होते हैं, वो बैलेंसिंग कहाँ पर होती है अकाउंट्स की, वो आपका ऑप्शन वन हो जाएगा, लेजर हो जाएगा। नेक्स्ट है trachoma is an infectious disease of the lungs, ear, eyes या लीवर। ठीक है, ट्रैकोमा जो है इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है क्लेमाडिया, क्लेमाडिया ट्रैकोमैटिस होता है ना। तो ये इन्फेक्शियस डिजीज होती है किसकी, आईज की। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा, eyes. Question next, which drug among the following is a first generation amino alkyl ether antihistaminic. Antihistaminic drug का क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है, तो अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव में कौन सा एंटीहिस्टामिनिक आता है ये बताना है आपने। डाइफिनहाइड्रामीन, फेनारामीन, क्लोरफेनारामीन, प्रोमिथाजिन। अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव जो आपका ऑप्शन वन हो जाएगा डाइफिनहाइड्रामीन होता है। नेक्स्ट है which among the following is not the ketone bodies found in urine. Okay, तो कीटोन बॉडीज के नाम आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी तीन नाम पढ़ते हैं हम कीटोन बॉडीज के। एक तो एसीटोन होता है, एक एसिटो एसिटिक एसिड होता है, एक बीटा हाइड्रोक्सी बुटायरिक एसिड होता है। ये तीनों क्या है, कीटोन बॉडीज है। तो आपसे पूछा है नोट कौन सी नहीं है, तो आपका ऑप्शन फोर राइट हो जाएगा, एसीटोफिनोन को छोड़ के बाकी तीनों कीटोन बॉडीज के एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ओके, और कीटोन बॉडीज के लिए रोथीरा टेस्ट होता है, इंपॉर्टेंट है याद रखना कौन सा होता है, रोथीरा टेस्ट होता है किसके लिए, कीटोन बॉडीज के लिए। नेक्स्ट है Keller Killiani test is specific for. Keller Killiani test जो होता है किसके लिए होता है, देखिए किलर किलियानी टेस्ट होता है आपका कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स के लिए होता है। किसके लिए, कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स के लिए। ऑप्शन देखिए कैस्केरोसाइड है, प्रूनासिन, लीनामेरिन, डिजिटोक्सोज। ओके, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा डिजिटोक्सोज जो है इसके लिए आपका किलर किलियानी टेस्ट हो जाएगा। ओके, कैस्केरोसाइड जो आपके एंथ्राक्विनोग्लाइकोसाइड्स में कैस्केरा में कैस्केरोसाइड्स प्रेजेंट होते हैं। प्रूनासिन है, लिनामेरिन, ये साइनोजेनेटिक ग्लाइकोसाइड्स होते हैं। लिनामेरिन जो होता है ये एक साइनोजेनेटिक ग्लाइकोसाइड जो किसमें प्रेजेंट होता है, लिनसीड के अंदर होता है लिनामेरिन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है spherical shape bacteria are termed as. Bacteria की शेप के ऊपर क्वेश्चंस हैं।
देखिए स्फेरिकल शेप्ड बैक्टीरिया को क्या बोलेंगे, bacilli, cocci, spirochaetes, vibrio. Vibrio comma shape होते हैं, स्पायरोचीट जो स्पायरल होते हैं, ठीक है। तो स्फेरिकल शेप जो बैक्टीरिया होते हैं उनको बोलेंगे कोकाई बोलेंगे, ठीक है। बेसिलाई जो होते हैं रोड शेप होते हैं उनको बेसिलस बोलते हैं, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कोकाई जो होते हैं स्फेरिकल शेप बैक्टीरिया होते हैं। नेक्स्ट है according to I P B P very fine powder is one of which. देखिए पाउडर की ग्रेड के ऊपर क्वेश्चन है। देखिए, देखिए एक जो मैं ना प्लेलिस्ट बनाई हुई है लास्ट टाइम रिवीजन वाली प्लेलिस्ट है, उसमें पता है क्या, जैसे ये पाउडर की ग्रेड का टॉपिक है, उसमें छोटे छोटे टॉपिक्स हैं दो से तीन मिनट के, उसमें आपको वीडियोज़ मिलेंगे, छोटे छोटे टॉपिक्स उसमें कवर किए गए हैं, तो वो रिवीजन के लिए वो प्लेलिस्ट काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है। तो आप वहाँ से आ, ये टॉपिक पढ़ भी सकते हैं, और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने उसमें डिस्कस करे हुए हैं, तो ये ज़रूर से देखना आप लोग। देखिए पाउडर के ग्रेड्स के ऊपर देखिए आप पढ़ते हैं, इसमें coarse, moderately coarse, moderately fine, fine and very fine होता है ना। तो इसमें आपसे पूछा है किसके लिए, वेरी फाइन के लिए। तो वेरी फाइन के लिए क्या हो जाएगा, आप ऑप्शन देख लीजिए, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, all particle pass through 120 number sieve, okay, option A हो जाएगा। नेक्स्ट है one of the following mill work on both the principle of interparticular attrition and impact. तो कौन सी मिल है जिसका प्रिंसिपल क्या है, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है, ठीक है। ऐसी कौन सी मिल है, देखिए दो मिल होती है जिनके प्रिंसिपल होते हैं इम्पैक्ट एंड एट्रिशन। एक तो होती है बॉल मिल होती है और दूसरी कौन सी मिल होती है, फ्लूइड एनर्जी मिल होती है, ओके। देखिए कटर मिल में कटिंग होता है, हैमर मिल में इम्पैक्ट होता है, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। फ्लूइड एनर्जी मिल जो है इसमें होता है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है। नेक्स्ट है anti microbial action of penicillin is inhibition of. Penicillin जो होती है बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में आती है, पेनिसिलिन है, सिफेलोस्पोरिन है, कार्बापिनम है, ये सब किस में आते हैं, मोनोबैक्टम होता है, ये आपके बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स में आते हैं, है ना। तो पेनिसिलिन जो है इसका मैकेनिज्म एक तरीके से आपसे पूछा हुआ है, जो एंटी माइक्रोबियल एक्शन होता है पेनिसिलिन का वो कैसे होता है, किसको इनिबिट करते हैं ये। देखिए पेनिसिलिन जो होती है सेल वॉल की सिंथेसिस को इनिबिट करती है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, cell wall synthesis, okay. Next है peripheral neuritis of isoniazid, I N H जो लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है, आइसोनियाजिड, जो क्या होती है, क्या होती है आई एन एच, आइसोनियाजिड होती है एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती है। क्या होती है, एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती है, जो आप first line anti tubercular drug पढ़ते हैं, जिसमें रिफाम्पिसिन, आइसोनियाजिड, स्ट्रेप्टोमाइसिन ये सब आपके आती हैं, ठीक है। तो आइसोनियाजिड के बारे में क्वेश्चन है। देखिए पेरिफेरल न्यूराइटिस ऑफ आइसोनियाजिड, देखिए आइसोनियाजिड जब किसी पेशेंट्स को देते हैं तो उनमें क्या होता है, विटामिन बी सिक्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, जिसकी जिसकी वजह से क्या होता है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो जाती है, ओके।
देखिए ठीक है, तो कैन बी प्रिवेंटेड बाय, तो इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या करेंगे, आइसोनियाजिड के साथ में विटामिन बी सिक्स दे देंगे। विटामिन बी सिक्स को क्या बोलते हैं, पायरिडोक्सिन बोलते हैं। ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट होता है। ओके, ठीक है, peripheral neuritis of isoniazid therapy in tuberculosis can be prevented by giving, क्या देंगे, तो मैंने आपको बता दिया, ऑप्शन सी होगा, vitamin B six with I N H isoniazid. Okay, option B, B C हो गया, ठीक है, ऑप्शन सी बताया ना मैंने, विटामिन बी सिक्स देंगे, पायरिडोक्सिन। क्वेश्चन नेक्स्ट है, hammer mill work by following principle. अभी मैंने आपको हैमर मिल का प्रिंसिपल बता ही दिया है ना, हैमर मिल में क्या होता है, इम्पैक्ट होता है, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। डिसइंटीग्रेटर का भी इम्पैक्ट होता है। ओके, नेक्स्ट है beta lactam antibiotics are. Beta lactam antibiotics में हमने देखा पेनिसिलिन देखा, सिफेलोस्पोरिन्स होता है, इमिपिनम, कार्बोपिनम, फिरोपिनम, ये सब आते हैं इसमें। तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। ये सारे ही किसके एग्जाम्पल है, बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स के एग्जाम्पल है, जिनमें बीटा लैक्टम रिंग प्रेजेंट होती है। Next pharmacy act was passed in, तो फार्मेसी एक्ट कब पास हुआ, ऑप्शंस देखिए 1945, 1947, 1948 या 1954। ओके, तो देखिए फार्मेसी एक्ट पास हुआ था 1948 में। ओके, तो आपका ऑप्शन जो है सी राइट हो जाएगा, 1948। देखिए एक्ट और उनके ईयर जो है इसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसको चेक कर लेना, जूरिस्प्रूडेंस की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। ओके, और इसके ऊपर बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट है एमेटिक्स स्टिमुलेट, देखिए chemoreceptor trigger zone, lungs, bronchioles है, ट्रैकिया। ठीक है, एमेटिक्स जो होते हैं किसको स्टिमुलेट करेंगे, option A C T Z chemoreceptor trigger zone. Okay, next है antineoplastic agent that is classified as an alkylating agent is. ठीक है, एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट जो anti cancer, anti cancer drug होती है, या फिर इनको एंटी मैलिग्नेंट भी बोल सकते हैं। ओके, तो जो ये एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट है, इनकी क्लासिफिकेशन के ऊपर क्वेश्चन है, एंटी कैंसर ड्रग के सिंपल क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है। ओके, तो उसमें जो अल्काइलेटिंग एजेंट है वो कौन सा है, देखिए विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन, विनका एल्कलॉइड्स होते हैं, इंडोल एल्कलॉइड्स में आपका आता है विनका, जिससे विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन ऑब्टेन होते हैं। ओके, तो ये भी एंटी नियोप्लास्टिक होते हैं, बट ये अल्काइलेटिंग एजेंट्स में नहीं आते। ओके, टैमोक्सीफिन है, ब्लियोमाइसिन या ब्यूसल्फन, तो आपका अल्काइलेटिंग एजेंट्स में कौन सा आएगा, ऑप्शन डी आएगा, ब्यूसल्फन आएगा। ओके, देखिए क्लासिफिकेशन जो है आपको आ, सारा ही रिवाइज करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है classification. Next sulphur containing amino acid आपसे पूछा कौन सा है, ऑर्निथिन, एस्पैराजिन, एलिन है, ग्लूटामिन। ओके, तो सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड में एक तो आप मिथ्योनिन पढ़ते हैं, एक सिस्टीन पढ़ते हैं ना, कौन कौन सा मिथ्योनिन, सिस्टीन, अभी एक और ये ऑप्शन सी हो जाएगा, एलिन याद रखना है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है Treponema pallidum is the causative organism of. Treponema pallidum किसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है, सिफिलिस, क्लेमाइडिया, एड्स या गोनोरिया। ठीक है, तो ट्रिपोनेमा पैलिडियम जो है किसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है? अब इस क्वेश्चन का आंसर है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.